रात के समय ओस एक deciding factor हो सकती है तो फिर ओस का अफसोस ना हो अगर मैं कप्तान होता और टॉस जीता तो with heads is the call and it's tails मैदान पर umpires भी पहुँच गए हैं हम भी तयार आप भी तयार हो जाईए क्योंकि एक बढ़िया मुकाबले कि हम सब को है उम्मी कि आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीद यहीं है कि कि पाउपले का समय आ गया है याने की टीम को रहना होगा चुस्त दुरुस्त बीटन सटी गेंद डॉट गेंद बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रंग भटोरा भल्ले बाजो ने दो दो हाथ करने की मंच्छा से आए हैं मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम भागेशाली की दुरघटना नहीं घटी तंपिंग के एक जोरदार अपील कीपर आश्वस्त हैं ओन फिल्ड अंपायर ने तीसरे अंपायर से मदद मांगी है इस टच अन गो बल्लेबास ने की चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्लेबास इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात ना पड़ पाए ना जड़ पाए समस्या गंभीर बल्लेबास के लिए चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में बोलर की ये बड़ी अपील लेकिन अमपायर ने कहा नौट आउट बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से जी हाँ डिसीजन रिव्यू तीसरा अमपायर इनवाल्व नौट आउट करार दिया है अमपायर ने बल्लेबास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर दो रन से अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया है थोड़ा सा परिशान किया है गेंद बास को बल्ले बाजी की टेक्स्ट्बुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब अविश्कार किया है नया शॉट हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रनिंग बेट्वीन दविकेट्स फील्डर की अच्छी एफ है और बढ़िया थ्रो भी जबरदस्ट अपील बल्ले बाज भी असमंजस में अमपायर ने कहा आप सुरक्षित हैं नौट आउट करार दिया जबरदस गेंद राइट थ्रू देफेंस बल्ले और बैट में था कैब गेंद जाके लगी बेल्स पर तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया ख़़़ा सा इनको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी एकदम जड़ में थी ये यॉरकर बल्ले बाज को अता पता नहीं था केंद कर नया खिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक सटीक लाइन सटीक लेंथ बल्ले बाज दुविधा में महीन सीदी दरार उसमें से बटो लिये हैं पूरे चार जिसका हम सब को बेसबरी से था इंतजार वो घड़ी आई ही गई लग गया चौका पोफेक डिलिवरी आश्चन रे चकित रहे बल्ले बाज एक और डॉट गेन अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की ठीम पर स्लिप में खड़े जरूर है लेकिन गेन को स्लिप होने देते नहीं पकड़ लिया एक और कैच ताश के पत्तों की तरह बिखर रहा है बल्ले बाजों का ये महल गेन बाजी दुरुस्त एक्सिलेंट इनिंग्स विशाल का ये टोटल का करना है पीछा तो शुरुवात से ही करनी होगी ताबर तोड़ बल्ले वाजी आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीद यही है कि सलामी जोड़ी करेंगे अच्छे तरीके से आगाज थोड़ा सा बदलाव करने की है कोशेश फास बोलर को बुलाया गया है बल्ले बाजों ने की है थोड़ी सी संभल के शुरुवात समझ सकते हैं आप कि इनके जहन में क्या है बेटर सेफ दैन सॉरी बल्ले बाज जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉलर की अपील कीपर ने दिया उनका साथ लेके नमपायर ने कहा बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से थोड़ी सी गुफ्तगू फील्डिंग कप्तान ने कहा कि हम रिव्यू करना चाहते हैं ये डिसीजन अपील को नकार दिया है अमपायर ने नौट आउट करार दिया है पहली गेंद बन गई आखरी गेंद खाते में एक रण भी नहीं गोल्डन टाक किलिया बहार किलिया बहार क्लीन बोल्ड इलकुल साधारन बल्लेबास टीम ने कुछ प्लैन किया है और उस प्लैन का हिस्सा है ये मिडल ओर्डर में बैटिंग करते नहीं है अमूमन लेकिन आज यहां भेजा गया है इनको तिशाहिन गेंदबाजी वाइड का तौफा बल्लेबाजी टीम को दूसरी गेंद दूसरी सफलता गेंदबाज प्रीज पर आए हैं नहीं बल्लेबाज उमीद यही है कि टीम प्लैन के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे बल्लेबाजो ने की है थोड़ी सी संभल के शुरुवात समझ सकते हैं आप कि इनके जहन में क्या है हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ बहुत करीबी मामला था विकेड मिलती तो हैट्रिक होती आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षार पाउर प्ले ओवर्स फील्डर सरकल में बोलिंग टीम को चतुराई से करनी होगी गेंद बाजी मिड़ान की तरफ बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं बोलर बहुत कॉन्फिडेंट है कि इस बार तो बल्ले बाज गया लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे बियारेस नहीं लेने का किया है फैसला टाउन दा ग्राउंड सीधा शॉट लेकिन कहलाएगा स्लॉक फील्डर कर रहे थे इंतजार गेंद गई उनकी जोली में बल्ले बाज गया पैविलियन के तरफ सटी गेंद बाजी बल्ले बाज को मतलब समझाया शून्यका तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है वंडर्फूल स्पेल बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में पाव प्ले का समय है याने की पावरफुल क्रिकेट का समय है बल्ले बाजों के लिए बोलर बहुत कॉन्फिडेंट है कि इस बार तो बल्ले बाज गया चलिए देखते हैं अब यहां क्या होता है फील्डिंग क्याप्टन हैस डिसाइड़ कि इस डिसीजन को रिव्यू किया जाएगा कि नॉट आउट करार दिया है अंपायर ने सटी गेंद डॉट गेंद आते ही चौक का संदेश बिल्कुल लाउड और ग्लियर बैटिंग होगी पॉसिटिब हलकी सीती खता और नहीं खुला खाता बैट पैट के गैप मेंसे निकली गेंद क्लीन बोल्ट इल्कुल साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में पुछले करम के बल्लेबाज को उपर भेजना पर क्या सवालों के जवाब पूछने वाले हैं देखते हैं आज एक और साधारन सी कोशिश एक बार फिर वाइड एक और एक्स्ट्रा दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुछ बहुत ही रोचक फैसला कप्तान का लोर ओर बल्लेबाज को प्रमोशन दी है बैटिंग ओर्डर में फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो एक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में हैट्रिक लेने का मौका था मौका चूग गया आउट का इशारा अंपायर की तरफ से और सेलिब्रेशन्स चलिए देखते अब यहां क्या होता है जी हां डेसीजन रिव्यू तीसरा अंपायर इन्वाल्व ले आउट करार दिया है अंपायर बल्लेबाजी क्रम में खासी उठा पटक लोर ओर बल्लेबाज को टॉप ओडर में भीजना क्या बैटिंग ओडर को लंबा करना चाहते हैं कप्तान कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर बल्लेबाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबाज की अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्लेबाज को क्योंकि रन आसानी से यह फील्डर देगा नहीं बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं स्क्वेल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड विकेट शेतर में हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा अमूमन यह मिडल और में बैटिंग करते हैं लेकिन आज बैटिंग और में किया है बदलाव देखते हैं क्या भाग्ये बदलेगा इनका फील्डिंग यूनिट की बड़ी अपील लेकिन अमपार ने नकार दिया नॉट आउट डॉट बॉल के साथ पेस का फ्लैन है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में बड़िया फुट वर्क कलाईयों की कलाकारी फ्लिक पिन पॉइंट एक्यूरेसी लेजर गाइडेड मिसाइल जैसा त्रोड डिरेक्ट हिट ये निर ने बल्लेबास के पक्ष में अमपार ने नकार दिया पील को इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात वाड़ विकेट ये कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है सटी गेंदबाजी बल्लेबास को मतलब समझाया शून्यका इल्कुल साधारण बल्लेबाजी गेव इस नंबर पे बैटिंग करते हुए देखते नहीं है हम इनको खैराज इनको बेसिक्स के साथ जुड़े रहना होगा लंबी पारी खेलनी होगी ताश के पत्तों की तरह बिखर रहा है बल्लेबाजो का ये महल गेंदबाजी दुरुस्त टीम ने कुछ प्लान किया है और उस प्लान का हिस्सा है ये मिडल ओर्डर में बैटिंग करते नहीं है अमूमन लेकिन आज यहां भेजा गया है इनको बैटर सेफ दैन सौरी बल्लेबाज जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉल बहुत करीबी मामला था विकेट मिलती तो हैट्रिक होती बल्लेबाज ने आगी की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका एक और किफायती ओवर गेंद बाजी यूनिट से लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद चौकिया के साथ की है शुरुवात I can tell you exactly की कैसा फील कर रहे हैं बल्लेबाज बैट्समेन की गलती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता क्या कमाल का प्रदर्शन देखा हमने टीम ने मुकाबला भी जीता है और विपक्षी टीम को बिल्कुल किया है बेजुबाद साधारन बल्ले बाजी दिखी हमें सामने वाली टीम की गेंद बाजी का दब दबा पूरे मैच में बना रहा सीख लेनी होगी यहां से अगर जीत का मू देखना है केंद के साथ जादूवर कहते हैं इनको आज इनके इशारों पे नाच रही थी गेंद और साथ में बल्ले बाज भी